हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel cook with Avantika Rasoi में। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, Raksha Bandhan special आज मैं आपके सभी के साथ एक मिठाई की रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। बनाना बहुत ही आसान है। घर में रखे दो से तीन सामानों से बनने वाली ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मार्केट की मिठाई से भी बहुत ज़्यादा हेल्दी बनती है ये। साथ ही साथ मैं आज इसे बनाने वाली हूँ रसना से। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं इस मिठाई को बनाऊंगी रसना का यूज करके। गर्मी का मौसम है, सभी के पास रसना घर में होता ही है। तो चलिए आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं दिखाती हूँ इस रेसिपी की जान रसना। यहाँ मैं इसका प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, मैं यूज़ करने वाली हूँ इसलिए आपको दिखा रही हूँ। इसके साथ ही मैं ले रही हूँ एक कटोरी नारियल का बुरादा। साथ ही हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं ले रही हूँ एक गिलास के करीब दूध। दूध आपके पास जो भी अवेलेबल है आप वो ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने बफेलो मिल्क लिया है। एक गिलास मैंने दूध डाल दिया, पर थोड़ा सा दो से तीन चम्मच दूध मैंने बचा लिया, उसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। साथ ही मैं ले रही हूँ दूध की मलाई। ये फ्रेश मलाई है जो दूध गर्म करने के बाद में ऊपर होती है, उसे ही मैंने निकाल लिया था। एक कटोरी यहाँ पे हम लेंगे मलाई। मलाई को अच्छी तरीके से दूध में मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही हम लेंगे यहाँ पे स्वाद के अनुसार चीनी। चीनी को भी अच्छे से हमें दूध में मिक्स कर देना है मलाई और दूध के साथ में। मलाई डालने से बर्फ़ी जो हमारी बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी बने बनती है। इसके साथ ही हम लेंगे जो हमने एक कटोरी नारियल का बुरादा लिया था उसे ले लेंगे। इसे भी अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर देना है। आप सोच रहे होंगे सारे इंग्रेडिएंट्स जो है मैं पहले ही ऐड कर रही हूँ, तो जी हाँ फ्रेंड्स, इसे पहले ही ऐड करना ज़रूरी है। तो इसके साथ ही मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया। अब मैं कढ़ाई को गैस पे चढ़ा देती हूँ। कढ़ाई को गैस में चढ़ाने के बाद में मैं क्या कर रही हूँ, बिल्कुल स्लो फ्लेम में इसे अच्छी तरीके से थिक कर रही हूँ। यानी कि जब तक कि हमारा ये जो नारियल का मिक्सचर है वो अच्छे से थिक नहीं हो जाता तब तक हमें इसे पकाते रहना है। गाइस, मैंने कि जैसे कि बताया आज मैं इस रेसिपी को रसना के साथ बना रही हूँ। यकीन मानिए गाइस, आपके बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। जब मैंने फ़र्स्ट टाइम इसे बनाया था तो मेरे घर में इस मिठाई को मेरे बच्चों ने सबसे ज़्यादा पसंद किया था। मैं तीन से चार बार इस मिठाई को बना चुकी हूँ, इसीलिए मेरे घर में इसे बहुत पसंद किया गया। इसी वजह से मैं आप सभी के साथ आज इसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो गाइज़, ये काफ़ी ज़्यादा थिक हो गया, तो वन टीस्पून के करीब हमें देसी घी डाल देना है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। देसी घी डालने से फ्लेवर और ज़्यादा अच्छा हो जाता है, साथ ही साथ मिठाई में शाइनिंग भी आती है। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप पूरी तरीके से इसे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि नारियल में अपना ही ऑयल होता है और अपना ही फ्लेवर होता है, तो आपके बिना देसी घी से भी अच्छी मिठाई बन सकती है। तो गैस इसे मिक्स करने के बाद में हम गैस को बंद कर देंगे और कढ़ाई को मैंने नीचे उतार लिया है।
साथ ही डालेंगे वन फोर टी स्पून के करीब इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद में हमें क्या करना, अच्छी तरीके से इलायची पाउडर को इस मिक्सचर में मिक्स कर देना है। साथ ही साथ इसे हम दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, क्योंकि मैं यहाँ पे दो कलर में मिठाई बनाने वाली हूँ। तो इसके साथ ही मैं कलर के लिए ले रही हूँ जो रसना में एक सैसे आता है लिक्विड का, तो उस लिक्विड को मैं दो से तीन ड्रॉप निकाल रही हूँ। निकालने के बाद में एक पार्ट में मैंने इसे डाल दिया है। डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और आप देखेंगे बहुत ही अच्छा कलर निकल के आता है। साथ ही रसना का फ्लेवर भी आ जाता है। तो अब इस पार्ट को मैं एक लंच बॉक्स में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और इसे अच्छे तरीके से फैला के इसे हम रख देंगे सेट होने के लिए। जब तक कि ये सेट होएगा तब तक हम दूसरे काम करेंगे। गैस आपके पास अगर केक टीन है तो आप उसमें, या बर्फ़ी टीन है आप उसमें, या फिर मेरी तरीके लंच बॉक्स में भी इस मिठाई को सेट कर सकते हैं। बहुत ही कम समय में बनने वाली ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई है। तो इसे सेट करने के लिए रख देते हैं। बचे हुए दूध को जो हमने गिलास में बचाया था उसे हम दूसरे पार्ट में डालेंगे, जो हमारा प्लेन पार्ट रखा हुआ है मिक्सचर का नारियल के। और इसके साथ में जो रसना में एक ड्राई इंग्रेडिएंट्स होता है, इस मैं इसे एक चुटकी इस्तेमाल कर रही हूँ। इससे क्या होगा, जो बर्फ़ी हमारी दानेदार हो जाएगी और इसे भी गैस पे रख के अच्छे तरीके से हमें दूध में मिक्स करते हुए पका लेना है, क्योंकि हमने यहाँ पे साइट्रिक एसिड का यूज़ नहीं किया है, हमने रसना का ही यूज़ किया है। रसना में जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स होता है उसमें साइट्रिक एसिड होती है और फ्लेवर हमें रसना का चाहिए, तो मैंने उसे ही इस्तेमाल किया। इसे अच्छे से पकाने के बाद में मैं इसे उसी में ट्रांसफ़र करूँगी जिसमें मैंने पहली लेयर रखी थी सेट होने के लिए। तो गाइस आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें दाने निकल के आ चुके हैं। आप देख ही पा रहे होंगे वीडियो में बहुत ही महीन महीन से दाने निकल बन चुके हैं हमारे इसमें नारियल के मिक्सचर में। तो इसे भी अच्छी तरीके से हम दूसरी लेयर को भी अच्छे से फैला लेंगे और इसे हमें सेट करने के लिए रख देना है रूम टेम्परेचर में दो से तीन घंटे के लिए। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप एक से डेढ़ घंटे के लिए इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो एक लेयर सेट कर दी है मैंने, यानी कि दोनों लेयर अच्छे से सेट हो चुकी है। तो थोड़ा सा नारियल का बुरादा ऊपर से डालेंगे और इसके साथ ही दो तीन घंटे के लिए मैं रूम टेम्परेचर में इसे रखने वाली हूँ सेट होने के लिए। तो दो से तीन घंटे हो चुके हैं गाइस, बर्फ़ी हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। मैं आपको दिखा रही हूँ काफ़ी अच्छे से सेट हुई है, लेकिन ये जो वाइट वाला पार्ट है ये मैंने बाद में डाला था, ये हल्का सा भी गर्म है। तो इसे हम कर लेते हैं डीमोल्ड। तो डीमोल्ड करने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बहुत ही ईजिली ये डीमोल्ड हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग मिठाई बनती है। शाइनिंग आप देख सकते हैं, कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर है।
वाइट वाला जो पार्ट है गाइस वो अभी कम सेट हुआ था, लेकिन मुझे जल्दी थी तो मैंने आपको आप सभी को मुझे दिखाना भी था, तो मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ इसे। आप देख सकते हैं येलो वाला पार्ट जो हमारा अच्छे से सेट हो चुका है और वाइट वाला भी थोड़ा सा कम हुआ है। तो आपके पास अगर समय है तो प्रॉपर इसे सेट होने के लिए प्रॉपर टाइम दी ज़रूर दीजिएगा। मेरे पास समय नहीं था, इसीलिए मैं आपको दिखाने के लिए फटाफट से इसे कट कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे काटने के आ, काटने से ही आपको पता चल रहा होगा बहुत ही इजी कट रही है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है ये। और आपको मैं एक पीस निकाल के भी दिखा दूँ गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये मिठाई और बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल भी है, क्योंकि यहाँ पे रसना जो कि बच्चों का फेवरेट होता है, रसना से बनने वाली ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा दानेदार रसना मिल्क केक या Rachna kalakand भी आप कह सकते हैं इसे, बहुत ही ज़्यादा दानेदार है, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बनी है। गाइस आप मेरी ये वीडियो किस कंट्री से देख रहे हैं प्लीज़ अपना प्यारा प्यारा सा कमेंट मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तब भी आप मुझे कमेंट कर दीजिए, अगर आपको अच्छी नहीं लगती है तभी आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आप सभी की पसंद की रेसिपी अपलोड कर पाऊँ अपने चैनल पे। तो यहाँ पे सारे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं, आप पीसेस अपने अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं। यहाँ मैं थोड़ा सा पिस्ता ले रही हूँ, या फिर आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है या रोज़ पेटल है, आप मनपसंद तरीके से इसे गार्निश कर सकते हैं। मैं पहले इसे डालना भूल गई थी तो ये चिपक नहीं रहे। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसे जब सेट करें उसी समय इसको डाल दीजिएगा तो ये अच्छे से चिपक जाएंगे। इसी तरीके से गार्निश कर लेंगे। और अब मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाऊंगी गाइस, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी है ये मिठाई, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आपको मैं एक पीस अभी तोड़ के दिखाती हूँ, क्योंकि जब तक मैं आपको तोड़ के नहीं दिखाऊंगी तो आपको यकीन नहीं होगा। और आप देख सकते हैं ये जो वाइट वाला पार्ट है ना, ये अभी अभी कम सेट हुआ है तो थोड़ा सा चिपचिपा सा हो रहा है। बाकी ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, आप इसे प्रॉपर टाइम देंगे अगर सेट होने का तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी मिनटों में बनने वाली रसना की मिठाई तैयार बन के तैयार हो गई है। गाइस आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी भी पसंद आती है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऑल का बटन दबाइए ताकि आपको मेरी नई नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन पहले से पहले मिल सके। रेसिपी थोड़ी भी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ इस रेसिपी को आगे से आगे शेयर कीजिए और अपना एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो देखा गाइस, मिनटों में बन गई ना बच्चों की फेवरेट रसना मिल्क केक या रसना फिर kalakand. Thank you so much.